बिग बॉस सोला के घर में एक बार फिर से हंगामा हुआ वो भी शालीन टीना और सुंबुल के बीच दरसल हुआ यूंकि टीना के पैर में अचानक चोट लग जाती है और शालीन उन्हें मरहम लगाने जाती है और फिर MC Stann उन्हें कहते हैं कि मरहम नहीं दवा चाहिए इसे शालीन उनकी बात नहीं सुनते तो MC Stann उन्हें भला बुरा कहते हैं दोनों की भी जगड़ा हुआ और बात हाथा पाई तक पहुँँच गयी दोनों को घरवाले चुड़वाने की कोशिश करते हैं सुम्बुल शालीन को पकड़ कर अलग ले आती है और कमरे में ले जाकर सुम्बुल शालीन पर जोरदार तरीके से चिलाती है कि आप बाहर नहीं जाओगे। टीना मामले को शांत करने के लिए उसी कमरे में जाती है और आराम से बात करने की कोशिश करती है लेकिन सुम्बुल बीच में चिलाने लगती है इस पर टीना आराम से सुम्बुल को कहती है कि आप शांत हो जाओ इस पर सुम्बुल कहती है कैसे में कंट्रोल नहीं कर सकती फिर टीना भी चिला कर कहती है नहीं कर सकती तो बाहर जाओ सुम्बुल की हरकते देख टीना भड़क जाती है और वो वहां से चली जाती है लेकिन शालीन उसके पीछे जाते हैं लेकिन सुम्बुल शालीन का हाथ पकड़ कर उन्हें रोकने लगती है तब शालीन भी सुम्बुल पर भड़क जाते है शालीन सुम्बुल पर भड़कते हुए कहते हैं कि चुप करो यार टीना ये देखकर कहती है इतना क्या possessiveness है शालीन को ऐसे पकड़ के रखती है दिन भर ऐसे क्या दोस्ती होती है इधर सची दोस्ती है वही आज वीकिन की वार में सलमान खान भी सुंबुल की क्लास लगाते दिखाए देंगे सलमान सुंबुल को साफ कहते हैं कि आप शालीन से obsessed हैं मतलब आप सुंबुल शालीन के लिए पागल है इस पर शालीन कहते हैं कि वो 20 साल छोटी है मेरे से फिर सलमान कहते हैं कि इतनी भी क्या गहरी दोस्ती है कि वो टीना को 5 मिनिट नहीं दे रही बात करने के लिए फिर टीना कहती है कि अगर शालीन बात्रूम जाता है तो वो बाहर खड़ी हो जाती है सलमान की बात सुनकर सुंबुल रोने लगती है सुंबुल कहती है नहीं सर सल्मान फिर कहते हैं दिखाई नहीं दे रहा है आपको ये सुम्बुल इस पर घर जाने की रिक्वेस्ट करती है और कहती है मेरे को नहीं रहना यहाँ घर जाना है सुम्बुल की बाद पर सल्मान कहते हैं तो जाओ रोका किसने है आपको इस पूरे हंगामे के बाद सोशल मीडिया पर सुम्बुल टीना ट्रेंड करने लगा है हर किसी का कहना है कि सुम्बुल शालिन को लेकर हद से ज्यादा पुजैसिव है आप इस पर क्या कहेंगे कमेंट बॉक्स में बताना ना भूले